हेलो दोस्तों, किसी ने क्या खुब कहा है, मंजले उनको मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है, पंक से कुछ नहीं होता, हाउसलों से उडान होती है, किसी बढ़िया सोच के साथ स्वागत करती हूँ मैं, आप सभी का टारगेट यूपीटेट सीटेट चैनल में, दोस्तो हिंदी भी से केंतरगत हम लोगोंने, 2011 से लेकर, 2018 तक का यूपीटेट का सारा क्वेश्चन पेपर साल्व करवाया है, विद एक्स्प्लानेशन, हम लोगोंने 500 क्वेश्चन की सीरीज भी स्टार्ट की है, जिसको आप जॉइन कर सकते हैं, और उन सबका लिंक मैं डिस्क्र सब्भव सब्द, दोस्तों यह टॉपिक कोई भी एक्जाम जिसमें भी हिंदी आती है, उसमें चूटता नहीं है, अगर आपने इसको अच्छे से तयार कर लिया है, तो आपके नंबर विउकुल शेयर हैं कि आपको एक्जाम में विव मार्क साब कोई भी काट नहीं सकता ह है, तो दोस्तों चलिए आज बहुत ही सांदार्ट ट्रिक के साथ हम पढ़ेंगे और ऐसी ट्रिक जिसको एक बार अगर आप देख लेंगे तो फिर कभी आप भूलेंगे नहीं, दोस्तों चलिए बिना देर करते हुए शुरू करते हैं, पहले जान लेते हैं, आम भासा में सत्सम सब्द क्या होते हैं और सत्भो सब्द क्या होते हैं, दोस्तों सत्सम सब्द का अर्थ होता है या यह मिलकर बना हुए तत्धन सम से, इसका अर्थ होता है उसके समान, यानि कि दोस्तों वे सब्द जो संस्कृत भासा में जैसे थे, वैसे ही हम लोग ने उसको हिंदी में accept कर लिया है या हिंदी भासा में हमने उनको उसको रख लिया है तो वे सब्द कहलाते हैं तत्सम सब्द जैसे स्लोक संस्कृत भाता का सब्द हैं, हम लोग हिंदी में एडिये स्लोक ही बोलते हैं. क्रिपा, कृिष्ण, तो ये सबसब्द हमने जिस प्रकार से संस्कृत के सब्द थे ये, उनको हम लोग ऐसे हिंदी में भी उज़ करते हैं. ठीक है, दोस्तों, अब चलिए देखिए, ए से हिंदी में भी यूज किये जाते हैं यह आप लोग को याद रखना बहुत जरूरी है इसके बाद बाकी और सब चीजें इसके आगए आसान है अब दोस्तों देखिए तद्भो सब्द क्या होते हैं तद्भो सब्द तत धन भहुत से मिलकर बना है जिसका अर्थ होता है वि अपर अली में थोड़ा भूँ चेंज युआ फिर फ्राइकव भासा में थोड़ा बहुत चेंज युआ अब भ्रंस में चेंज वें पर चेंज होते होते हिंदी भासा में आ गया इस तरह से देखा जाए तो वह जो भी सब्द थे क्या हो गया ओई धीरे-धीरे उनका रूप बहुत ही परिवर्टित हो गया तो इन सब्दों को कहा गया तद्भव सब्द Люб, जैसे अगनी ठ्ट्रथ आपने अगनी आते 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 हिंदी में क्या हो आग बन गया, वर्षा क्या हो गई? वर्षा ड़ो गई, किशन क्या हो गई? किश्ण हो गया, तो इस तरह से हिंदी वासा में जो सब्द आयए, वह क्या हो गई? तदभाव, शब्द हो गई. संस्कित से बिगड़े हुए रूप जिनको हम कहते हैं, तो इस तरह से आपको उमीदे की समझ में आ गया होगा दोस्तों तो चलिए आप अच्छे से इनकी ट्रिक्स देखते हैं मज़ेदार ट्रिक्स जो आप लोग एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे तो आप लोग कभी भी एक्जाम में ये तो गलत करके बिल्कुल नहीं आएंगे कौन सा सब्सम है कौन सा तदभाव है और किस प्रकार से या किसका क्या तदभाव या तदभाव होता है बहुत ही छोटे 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 रूल्स हैं जिनको बसको समझना है इसमें रटने वाली कोई चीज है ही नहीं एक बार अगर आप समझ लेंगे आपको कभी ने भूलेगा देखे दोस्तों पहला रूल है देखे जो हमारा तदभाव में खा होता है वह तदसम में क्या होता है चा होता है यानि कि जो हम लोगों ने संस्कृत में चा पढ़ा था वो अब हमारे हिंदी में क्या पढ़ा जाता है खा पढ़ा जाता है दोस्तों हम लोग यहाँ पर देखिए ग्याद से अग्याद की और का रूल अपनाएंगे जैसे मनों विज्ञान में सच्छा सास्तों में पढ़ाया जाता है कि हमको जो ग्याद है पहले हम उसको पढ़े पिर अग्याद की और जाएं जिसको हम आग्याद का नियम कहते हैं तो यहाँ पर भी वही चीज़ है पहले हम लोग तद्बह सब्दों को जानते हैं तो हम लोग तद्बह सब्दे से खेत जानते हैं लेकिन छेत्र कम लोग जानते हैं तो हम लोग जिन सब्दों को जानते हैं यानि दोस्तों, जहां भी छा आएगा, वो आपको समझ जाना है कि यह तत्सम सब्द है, अब चलिए देखते हैं, जैसे खेत का क्या है, छेत्र हो गया, तत्सम में, खीर का क्या हो गया, छीर हो गया, खार का क्या हो गया, छार हो गया, खुर का क्या हो गया, छुर हो गया, खोदना का क्या हो गया, छोदना हो गया, जहां भी आप देखेंगे, खा, वहां खा का क्या हो गया, छा हो गया है, अब देखिए यहां पर, खत्री का क्या हो गया, छत्री हो गया, साथ देखिए, अखा यहां पर देखिए, इक का इच्चू हो गया, भीक का विक्चा हो गया, फिर दोस्तों देखिए, माखन का म्रचण हो गया, साक्षी हो गया, सीख का सिक्चा हो गया, खुर्पा का छुरप्र हो गया, फिर दोस्तों देखिए, आखेट का चोट हो गया, ना का हडा होता है तत् तत्सम सब्द में यानि कि जिस सब्द में अड़ा लगा होगा वो सब्द क्या होंगे तत्सम सब्द होंगे तो दोस्तों चलिए बीना देरी के देखते हैं हिरन हम हिरन पढ़ते हैं उसका तत्सम सब्द क्या होता हरिड होता अब देखिए न का क्या हो गया अड़ा हो गया स कंटी है सोना, सोना का स्वर्ड हो गया, लक्षन का लच्छड हो गया, कान का कर्ड हो गया, उन का उन्ड हो गया, फिर देखिए दोस्तों, ना कर्ड बिकना का बिक्रयड हो गया, त्रिगुड का तिगुणा हो गया, दोस्तों यहां पर देखिए, यहां पर होना चाहिए था तिगुमना यहां पर उना चाहिए से, तरिगुडी यहां पर सा उल्टा हो गया, इसको आप लोग समझ लिजीगा, कि जिसमें भी अड़ा है वो क्या? तत्सम है और जिसमें ना है वो क्या है? तत्सम है याद रखिएगा दोस्तों, यह थोड़ा सा मिस्टिक हो गया है, तो यहां से आप लोग समझ सकते हैं इसको, पान का क्या हो गया, पढ़ हो गया, पाहन का पाशान हो गया, पहुना का प्रागूड हो गया, नून का लवण हो गया, जहां पर भी ना आया उसका क्या हो गया, लवड़ा हो गया, किसमें संस्कित भासा या तत्सम सब्दों में, दो यूना का चोड़ गिनना का गड़ना फिर दोस्तों देखिए 37 है गनेश का गडेश गाभिन का गरभिडी धिर देखी दोस्तों कोना का कोड काना का कानर कंगन का कंकर यूद Tigers जहां में आ जाए यहां पर देखिए बहा का वह उता है यानि कि तस्थम सब्सब्द ने जो हमारा वह संस्रीप में किया होता है इसल बंदर होता है सुद्र्ध सब्सब्स होता है न फिर बादल का वारिद, विच्छू का वरिच्चिक, बेटा का वत्स, विजली का विद्दुत, बकरा का वक्रर, वड का वर, बढ़ना का वर्धन, बाग का वाटिका, बैल का वरिशब, बहू का वधू, बखान का व्याख्यान, ब्याह का विवाह, फिरे दोस्तों बरसना का वर् बाइक बरात का वर्यात्रा यानि कि जहां पर भी हम हिंदी में या तद्भों में बायूस करते हैं उसका संस्कृत में क्या होता है वा होता है या उसका तद्सम वर्ड वा होता है यानि कि जिन वर्डों में वा होता है उनको हम तद्सम सब्द भी कह सकते हैं फिर देखिए ब गुला का वक्ष तो इस तरीके से आप लोग देख रहे हैं जहां पर भी वा है उसका क्या हो गया है वा हो गया है अब दोस्तों इसके आगे देखिए तर्बो तट्सम ता का त्र हो जाता है जिसमें तस्दों में जो हम हिंदी में ता पढ़ते हैं जिन सब्धों के लास्ट म होता है आप देखिए इसके इग्जामपल सम्देख में समझते हैं जैसे पात है तो मिसका होता है ठीक है दोस्तों पूत का पूत्र पर-पोती का पर-पूत्री देखिए सब जगह त्रह दोस्तों, इसके बाद हम नहीं हम देखेंगे, दंती सा का हो जाता है तालब्य शा में कनवर्ट अब कैसे होता है दोस्तों ये देखिए शगून हम हिंदी में लिखते हैं और इसका संस्क्रिट सब्द होता है शगून ठीक है तो यहाँ पर देखिए इसको हम दंती शा बोलते हैं और इसको तालब्य शा बोलते हैं जो हम सोब बोलते हैं उसका सुद्ध सब्धिया तत्सम सब्ध होता है शद्ध अब देखिए सूट का सुस्टी यह कोश्चन दोस्तों एक्जाम में पूछा है फिर है सेम सेम का सिंबा सूना का शुन्य जहां पर भी आप धंती सा देखेंगे उसका तालब विसा में कन्वर् देखते हैं फिर देखिए दोस्तों सूंड का क्या हो गया है शुन्ड हो गया है सुना का शुन्य हो गया सफेद का श्वेथ हो गया जहां पर भी आप देखेंगे आप पाएंगे कि धंती शा का कन्वर्ट किसमें हो गया तालब में हो गया है अब यहां पर देखिए दोस् दोस्तों यह सलाई का सलाका मैंने बताया है यह एक्जामों में पूछ चुका है पहले तो यह इंपोर्टन्ट है ध्यान से देखिएगा इसको फिर साग का शाक सद्वों सब्समें शा का स्रा हो जाता है अभी आप लोग ने दंती शा का तालग भी शा में कन्वेर्ट देखा यहां पर दंती शाज होता है कुछ वर्टस इसके ऐसे होते हैं ज conventions हो जाता है स्रा में जैसे देखिए अभी हो इसको बोलते हैं शिंगार बोलते हैं हिंदी में तो इसका शुद्ध सब्सम न crust होता है जहां पर भी दोस्तों आपको जा दिखेगा वह तत्सम सब्द उसका यह होता है देखिए जोवन का यवन, जम का यम, जवान का यूवक, जाना का याती, जोधा का योधा, जोडा का यूगत, जिसका यस, जुगति का यूगती, जहां पर भी जा है वहां पर क्या दिख रहा में होता है किसमें होता हैं कि को सवस्रिंगार है jslles स्रिंगार ने की मात्रा लगी है फिर देखिये घी हम लोग Oui अग्रिस होता है मिट्टी मृतिका यहाँ पर आप लोग दिखे छिस भी वर्ड में री आया है वो क्या है तद्समसब्स तो ये इससे आप इग्जाम में पहचान भी सकते हुदिं नहीं होते हैं मुझेर मजंस बच जातेमं वर्टउं को हम अपवाद में मि लेते हैं तो देखिए जिसे खासी का ख्या होना चीज़े था खा का च्छा होता है लेकिन यहां पर देखिए कास होता है चुमना का चुम्बन होता है यहां पर ना काड़ा नहीं हुआ छठा का सस्ट होता है फिर इसके बाद देखिए सजन है सजन का स्वजन होता यहां पर भी नाकाणा नहीं हुआ तो कुछ अपवाद होते हैं यह सब अपवाद स्वरूप है तो अब चलिए आगे देखते हैं जहां पर भी ठा आता है उसके आगे मुर्धन्य शाह आ जाता है यानि कि आधा हो गया साथ है सस्टी हो गया देखिए मुर्धन्य शाह आ रहा है सब में फिर इसके आगे चलिए देखते हैं काट का कास्ट हो गया उट का उतिस्ट हो गया मुठी का मुस्टी हो गया सा में कन्वर्ट हो गा दोस्तों देखिए यहां पर एक्स्ट्रा सा लग जाता है रू इसका उचाड हम तालों से करते हैं, वो च्छा किसमे करणड होता था? छत्रिये वाले च्छा में, ठीक है? तो देखिए, यहां पर छिन है, छड हो गया, छीन है, शीड हो गया, छूरी है, छूरी का हो गया, छती है, छती हो गया, जिन वाड़ों में ग्या वाड़ा आते हैं, वा तस्सम सब्द होते हैं, देखिए जैसे, रानी का राग्गी हो गया, उमीद भे दोस्तों, मुझे कि आप लोग का नंबर बढ़ाने में या, डेफिनेटली मदद करेगा, या चेप्टर दोस्तों, और, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज इसको लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड के साथ, वाट्सेफ, इंस्टाग्राम, फेस्बुक, जहां पर भी हैं, आप उन सब को शेयर करिएगा, ताकि वो लोग भी इस वीडियो का लाव ले सकें, और एक्जाम में अच्छे मांक्स गेंड कर सकें, और दोस्तों, अभी तक अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए, तब ही आपको कोई भी नया वीडियो में बनाऊंगी, तो आप लोगों के पास उसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी, दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,